आज के इस एपिसोड में हम डिस्कस करेंगे motherson Sumi stock के बारे में। इस स्टॉक के कवरेज हमने रेगुलरली करा है, इस समय देखेंगे इस स्टॉक का ट्रेंड जो है वो काफी विजिबल वीक ट्रेंड है और इस स्टॉक में 122 का जो प्राइस है वो एक जो सबसे लास्ट का सपोर्ट है वो है। अगर इस लेवल 120 को ब्रेक करती है तो इजीली 110 तक के लेवल्स दिख सकते हैं। मेरा व्यू इस समय इस स्टॉक को लेकर के काफी बियरिश है और लॉन्ग तब तक नहीं करेंगे जब तक 130 के लेवल को क्रॉस नहीं करता है। बहुत सारे लोग हैं जो बोनस को लेकर के इस स्टॉक में एग्रेसिवली बाइंग कर रहे हैं, लेकिन जिस प्रकार से इस स्टॉक के ट्रेंड को देखेंगे तो विजिबल ट्रेंड डाउन ट्रेंड है, जहां ऑटो सेक्टर बेहतर कर रही है, वहीं इस स्टॉक के ट्रेंड को देखेंगे तो इस समय काफी वीक लग रहा है। बोनस की डेट अभी तक नहीं आई है और बोनस से पहले एक करेक्शन दिख सकता है, तो इस समय मेरा पर्सनली रिकमेंडेशन रहेगा कि इस स्टॉक को इग्नोर करना ही एक बेहतर ऑप्शन हो सकता है। इस समय बिल्कुल भी इस स्टॉक में लॉन्ग करने की गलती नहीं करना चाहिए। लेकिन एक दूसरा स्टॉक मैं आपको रिकमेंड कर दूं जो शॉर्ट टर्म में एक बेहतर रिटर्न दे सकता है, वो स्टॉक देखेंगे तो मैंगलोर केमिकल एंड फर्टिलाइजर है, जिसका spelling M A N G C H E F E R. काफी ह्यूज कंसोलिडेशन 120 130 का दिख रहा है। 130 के ऊपर 200 तक के लेवल नेक्स्ट मंथ में श्योरली इस स्टॉक में दिख सकता है। मैक्सिमम चांस मोर देन 80% के।